अपनी लाइफ को दूसरों से compare करने का एक major problem ये है कि आप अपनी current situation तो compare कर लेते हो बट जर्णी कहां से start हुई वो आप कभी compare नहीं करते हो Basically, it is an incomplete comparison सबका starting point different है सबके resources different है सबके challenges different है सबके aspirations different है तो जब आप current situation को किसी से match कराने की कोशिश कर रहे हो तो please understand आपका starting point भी same होना चाहिए और अगर आपका starting point और उसका starting point same नहीं है तो end goal को compare करने का भी कोई फाइदा नहीं है In fact, the metric that you should measure is the distance or difference between starting point and ending point एक person है जो 200 से 300 पे पहुँचा है आप 50 से 100 पे पहुँचे हो तो क्या आप उससे पीछे हो? Yes, but आप 50 से 100 पे पहुचे हो that means आपका 100% improvement हो है जबकि जो 200 से 300 पहुचा है उसका 50% improvement हो है तो अब अगर मैं सिरफ end goal को देखूँगा तो definitely आप हमेशा depressed होगे कि मैं हमेशा पीछे हूँ वो हमेशा आगे है बट अगर आप अपनी जर्नी को देखोगे कि मैं हमेशा आप अपनी जर्नी को देखूँगा कि मैं हमेशा आप अपनी जर्नी को देखूँगा